नमस्कार साथियों, आप लोग अपनी स्क्रीन के सामने एक फ़ोटो देख रहे होंगे और मुझे लगता है कि आप लोगों की समझ में आ गया होगा कि आज हम लोग किसके बारे में बात करने वाले हैं। हम लोग बात करने वाले हैं जेरेमी लालरिननुंगा के बारे में। और आप सभी को मालूम होगा कि अभी आपके कॉमनवेल्थ गेम 2022 चल रहे हैं, उसमें भारोत्तोलन में इन्होंने स्वर्ण पदक यानी कि गोल्ड मेडल हासिल किया है। एक बार आप लोग और कुछ पिक्चर्स देख लीजिए और आप देखिए कहाँ हो रहे हैं गेम्स। तो ये देखिए ये हमारी प्यारी पृथ्वी है और इसमें देखेंगे ये हमारा प्यारा भारत है एशिया में। यहाँ से आप लोग यूरोप जाएंगे ना तो आपको यूनाइटेड किंगडम देखने को मिल जाएगा, लंदन देखने को मिल जाएगा, मैनचेस्टर देखने को मिल जाएगा। यहीं आप देखेंगे आपको बर्मिंघम देखने को मिलेगा। यही खेल आयोजित किए जा रहे हैं। अगर हम लोग कॉमनवेल्थ गेम्स के बारे में बात करें या फिर आप लोग इसे राष्ट्रमंडल खेल भी कह देते हैं, इसे शॉर्ट में आप लोग सी जी एफ भी कहते हैं। और ये पहली बार आप देखेंगे कि 1930 में हुए थे और हर चार साल पर होते हैं। और इसमें आप देखेंगे अंतर्राष्ट्रीय बहु खेल प्रतियोगिता है। और आप देखते हैं कि, कि राष्ट्रमंडल हैं जो देश हैं, इनके एथलीट इसमें भाग लेते हैं, खिलाड़ी। और हमारे देश में भी आप देखिए 2010 में दिल्ली में आयोजित किए गए थे। तो ये भी याद रखिए, इनसे क्वेश्चंस आपकी परीक्षा के लिए बन सकता है। नॉर्मल सी बात है, अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो इस तरह के क्वेश्चंस पूछ लेता है। अगर हम लोग जेरेमी के बारे में बात करें तो आप देखेंगे कि इनका जन्म मिजोरम में हुआ था। कहाँ हुआ था? मिजोरम में हुआ था। एक बार आप लोग मिजोरम राज्य को देख लीजिए। देखिए ये हमारा प्यारा भारत है, इसमें आप पूर्वी भारत में जाएंगे तो आपको मिजोरम देखने को मिल जाएगा। आइजोल इसकी राजधानी है। और इसे आप देखेंगे राज्य बनाने की बात करें तो 20 फरवरी उन्नीस सौ सतासी में इसे राज्य बनाया गया था। यहाँ विधानसभा में 40 सीटें हैं, राज्यसभा में आप देखेंगे एक सीट है, लोकसभा में एक सीट है। और आप देखेंगे आप लोगों को थोड़ा बड़ा अचंभित लगता होगा इस तरह का नाम, लेकिन दक्षिण भारत चले जाइए आप लोग, देखिए पूर्वी भारत में आपको इसी तरह के नाम देखने को मिलेंगे। आप लोगों को उच्चारण करने में भी बड़ी प्रॉब्लम होती है, लेकिन फिलहाल क्या कर सकते हैं, उस तरफ के लोगों को ये आसानी होती होगी ये नाम रखने में। भारत के पहले यूथ ओलंपिक विजेता की वेट लिफ्टर बनने की जर्नी छः साल की उम्र में ही शुरू हो गई थी। और जेरेमी के पिता ने उन्हें वेट लिफ्टिंग को लेकर काफ़ी मदद करते हुए एक प्रोफेशनल वेट लिफ्टर खिलाड़ी बनाने में अहम योगदान दिया है। और जेरेमी के पिता ने अपने पांच बच्चों को बॉक्सर बनने के उनका हौसला बढ़ाया, लेकिन जेरेमी की किस्मत में कुछ और ही लिखा हुआ था। इनके पिता बॉक्सर थे और वो चाहते थे कि इनके बेटे भी बॉक्सर ही बने।
लेकिन आप देखेंगे कि जेरेमी लालरिनुंगा का जन्म 26 अक्टूबर सन 2002 को मिजोरम के आइजोल में हुआ था और जेरेमी के पिता लाल नेहलुंगा एक पूर्व बॉक्सर खिलाड़ी हैं और साल 1990 में जेरेमी के पिता नेशनल लेवल के बॉक्सर खिलाड़ी रहने के साथ छः साल तक आयोजित रहे, यानी कि ये जीत नहीं पाए लेकिन खेलते रहे। सभी को भरोसा था कि वह एक दिन महान बॉक्सर खिलाड़ी बनेंगे और जिनको देश पर गर्व होगा, लेकिन वह विश्व स्तर पर अपनी छाप छोड़ने में नाकाम रहे। क्या रहे? नाकाम रहे। और जिसके बाद उन्होंने अपने बेटों को इस खेल में भविष्य बनाने के लिए हौसला बढ़ाया, लेकिन जेरेमी ने अपने लिए कुछ अलग ही सोच रखा था। और दो साल की कड़ी मेहनत के बाद जेरेमी के पिता ने उनका एडमिशन कराने के लिए पुणे के आर्मी इंस्टीट्यूट ऑफ स्पोर्ट में स्पोर्ट्स में कराने के लिए ले गए। और जेरेमी के पिता ने अपने बेटे के फैसले को एक तरह से कभी विरोध भी नहीं किया, उनका जो मन था वही उन्होंने किया। उन्हें हर समय सपोर्ट करते रहे, जिससे जेरेमी एक शानदार वेट लिफ्टर खिलाड़ी बन गए हैं। अगर हम लोग इनके प्रोफेशनल जीवन की बात करें तो जेरेमी के कोच मलस्वामा खियागटी ने उन्हें साल 2011 में आर्मी स्पोर्ट्स इंस्टीट्यूट के ट्रायल्स में हिस्सा लेने की सलाह दी थी। वर्ल्ड यूथ चैंपियनशिप में जेरेमी के शानदार प्रदर्शन, जहां पर उन्होंने सिल्वर पदक जीता था, उन्हें एक मजबूत खिलाड़ी की झलक दिखाई दी। और जेरेमी ने साल 2017 की वर्ल्ड और साल 2018 की एशियन चैंपियनशिप में छप्पन किलोग्राम इवेंट में सिल्वर पदक भी जीता था। और आप देखेंगे कि 2018 में इन्होंने गोल्ड जीता था ब्यूनस आयर्स युवा ओलंपिक खेल में। 2017 में भी इन्होंने गोल्ड जीता था राष्ट्रमंडल गोल्ड कोस्ट जूनियर चैंपियनशिप में। 2017 में गोल्ड जीता था राष्ट्रमंडल gold gold coast junior championship में। 2016 में रजत जीता था इन्होंने। और आप देखेंगे आई डब्ल्यू एफ पेनांग विश्व जूनियर चैंपियनशिप में इन्होंने। और आप देखेंगे कि अभी हाल ही में कॉमनवेल्थ गेम्स में 2022 में भारतीय वेट लिफ्टरों का शानदार प्रदर्शन जारी है, जिसमें आज जेरेमी ने सड़सठ किलोग्राम भार में भारत के लिए गोल्ड मेडल हासिल किया। और जेरेमी लाल लालरिनुंगा ने गेम्स रिकॉर्ड बनाते हुए कुल 300 किलोग्राम वजन उठाया है। तो ये इनका रिकॉर्ड रहा है। चलिए हम लोग बात करते रहेंगे और लास्ट में क्या करेंगे कि ओवरव्यू भी ले लेंगे, जो भी आपके राष्ट्रमंडल खेल हैं इनके बारे में जान लेंगे। तो इससे क्या रहेगा, अगर आपकी परीक्षाओं में कोई क्वेश्चन पूछा जाता है तो उनके बारे में आसानी से आप लोग याद रख पाओगे। और दूसरी बात, इस तरह का अगर कोई व्यक्ति चर्चा में रहता है तो उसके बारे में एक सामान्य जानकारी मालूम होना चाहिए। और किसी के बारे में जानना हो तो उसका नाम आप लोग बता सकते हैं, उस पर भी हम लोग बात कर लेंगे। ठीक है, आप लोग पढ़ते रहिए, एंजॉय करते रहिए।